Hello everyone, welcome to Topper Brains. आज हम लोग class 5 Science का Chapter 1.2 को हम लोग आज पढ़ेंगे। हम लोग 1.1 को पढ़, पढ़ चुके हैं, फैमिली था और जिसमें रिलेशनशिप चैप्टर हम लोगों ने पढ़ा था। आप लोग अगर अभी नहीं पढ़े हैं तो आप प्लेलिस्ट में जा कर के class 5 Science का प्लेलिस्ट में जा कर के आप उस चैप्टर को पढ़ सकते हैं। उसमें मैंने क्वेश्चन आंसर्स भी दिया है, एक्सरसाइज क्वेश्चंस को भी मैंने लिखवाया है, तो आप वहाँ से वो देख सकते हैं। तो अभी हम लोग चैप्टर पढ़ेंगे 1.2 growthanditsobservation। ठीक है, कैसे हमारे बॉडी में कैसे ग्रोथ होता है हम लोग उसको ऑब्जर्व करेंगे। ऑब्जर्व करना मतलब देखेंगे, नज़र रखेंगे और उसकी समीक्षा करेंगे। ठीक है, कैसे ग्रोथ होता है बॉडी में। तो growth is a natural process. Growth जो है एक नेचुरल प्राकृतिक प्रोसेस है। ठीक है, ग्रोथ नेचुरली होता है हमारे बॉडी में। Food helps in growth providing energy, protein and minerals. जो हम लोग खाना खाते हैं फूड, उसी से, उसी के बदौलत ग्रोथ होता है। उससे ही, उसी से हम लोगों को एनर्जी मिलता है, प्रोटीन मिलता है और मिनरल्स मिलता है, जिससे हमारे बोन्स, हड्डियाँ डेवलप होती है, हमारे मसल्स डेवलप होते हैं और हमारा मेंटल ग्रोथ भी होता है। We know that our body is made up of millions of cells. हमारे बॉडी में छोटे-छोटे सेल्स होते हैं, सेल्स से मिलकर ही टिश्यूज़ बनते हैं और टिश्यूज़ से मिलकर ही हमारे बॉडी के एवरी ऑर्गन बनता है। हर एक ऑर्गन जो होता है वो टिश्यू और सेल्स से मिलकर ही बनता है। तो हमारा बॉडी जो है वो मिलियंस ऑफ सेल्स से मिलकर के बना हुआ है। These cells divide to produce new cells up to 22 years of age. 22 years होने तक ये सेल्स खुद को डिवाइड करते हैं और न्यू सेल्स बनाते रहते हैं और जिससे हमारा बॉडी का ग्रोथ होता रहता है। After that body starts destroying more cells than it makes. और उसके बाद बॉडी जो है सेल्स को डिस्ट्रॉय भी करता रहता है, मतलब जो यूज़ में नहीं है उसको डिस्ट्रॉय करता है, ख़त्म करता है उसको। This is the stage when our body stops growing. और ये स्टेज जो होता है ख़त्म करने का 22 साल के बाद, उसके बाद वो स्टॉप कर देता है, बॉडी का ग्रोथ होना कम हो जाता है, बॉडी का ग्रोथ होना रुक जाता है। 22 इयर्स तक ग्रोथ होता है। ठीक है। A new born baby can not speak. एक न्यू बॉर्न बेबी, नया जो जन्म लेता है बच्चा, वो स्पीक नहीं कर सकता, मतलब बोल नहीं सकता, ईट नहीं कर सकता, सिट नहीं कर सकता एंड स्टैंड। तो ना ही वो स्पीक कुछ बोल सकता है, ना ही वो कुछ खा सकता है, ना ही वो बैठ सकता है, ना ही खड़ा हो सकता है। बट वीप और क्राई, लेकिन वो रो सकता है। ठीक है, वीपिंग मीन्स रोना, क्राइंग मीन्स भी रोना। When a baby feels uneasy, Wet and hungry he cries to communicate his needs. जब कोई बच्चे को अनईजी फील होता है, अनईजी मतलब जब उसको दिक्कत होता है, जब उसको कुछ प्रॉब्लम होता है, उसको अच्छा नहीं लगता है कुछ, या जब उसको, जब वो भीगा हुआ होता है, जब वो हंग्री होता है, जब उसको भूख लगता है, तो वो रोता है, वो क्राई करता है और कम्युनिकेट हिज नीड्स, और अपना नीड को इस तरह रो करके बताता है, तभी मदर को पता चलता है ना, वो क्राई करता है। कम्युनिकेट करना मतलब अपने भाव को, अपने विचार को एक दूसरे से आदान प्रदान करना। हम लोग बोलना जानते हैं तो बोल करके हम लोग कम्युनिकेट करते हैं एक दूसरे से, तो लेकिन छोटा बच्चा बोल नहीं सकता है, इसलिए वो रो करके कम्युनिकेट करता है अपने ज़रूरतों को, नीड को, ठीक है। Mother also has natural ability to understand the need of a baby. और मदर के पास नेचुरल एबिलिटी होता है, प्राकृतिक क्षमता होता है माँ के पास, तो माँ को समझ में आ जाता है कि बच्चे को क्या ज़रूरत है अभी उसके रोने से ही, ठीक है। As we grow our height and weight increases. जैसे हम लोग ग्रो करते हैं, हम लोग बढ़ते हैं, वैसे हमारा हाइट और वेट, हमारा हाइट, हमारा ऊंचाई और हमारा लंबाई और हमारा वज़न, वो भी बढ़ता है। This increase is highly apparent, but how can we say that someone's height weight is increasing. ये तो ऐसा मतलब दिखता नहीं है हाइट बढ़ता हुआ, लेकिन हम लोग कैसे बता सकते हैं कि हाइट बढ़ रहा है, वही हम लोग इस चैप्टर में देखेंगे। तो उसी को ऑब्जर्व किया जाएगा, ऑब्जर्व करके ही हम लोग बता सकते हैं कि किसी का हाइट बढ़ रहा है या नहीं बढ़ रहा है, या कितना बढ़ रहा है। Height can be measured with respect to time while weight can be measured with respect to height of the body. Height जो है मेज़र किया जाता है समय के साथ। Height can be measured with respect to time, समय के साथ हाइट को मेज़र किया जाता है और वेट को मेज़र किया जाता है हाइट के साथ। अगर हाइट ज़्यादा होता है तो उसके अकॉर्डिंग वेट भी होता है, हाइट कम है तो उसके अकॉर्डिंग वेट वैसे ही कम होगा, ठीक है। मीन्स हाइट के अनुसार ही वेट होना चाहिए। On the basis of measurement one can say that height and weight is increasing. तो मेजरमेंट करके हम लोग मेजरमेंट करके हम लोग उसको माप के, हम लोग जब उसको मेज़र करेंगे, मापेंगे, तब हम लोग वो बता सकते हैं कि इसका हाइट और वेट बढ़ रहा है। और यहाँ पे हाइट एंड वेट चार्ट दिया हुआ है चिल्ड्रन का, based on W H O data. W H O का मतलब होता है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन। ये एक ऐसा ऑर्गेनाइजेशन है विश्व में जो हेल्थ को मॉनिटर करता है, बच्चों के हेल्थ को, बड़ों के हेल्थ को, और समय समय पर ये गाइडलाइंस जारी करते रहता है कि क्या ज़रूरत है। जिस तरह को, कोरोना के टाइम पे सारा गाइडलाइंस जो है वो डब्ल्यू एच ओ ही जारी कर रहा था कि कब मास्क लगाना है, कैसे हाथ धोना है, सैनिटाइज होना है, ये सारा कुछ डब्ल्यू एच ओ ही मैनेज करता था। तो डब्ल्यू एच ओ का मतलब है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन। तो डब्ल्यू एच ओ ही ये चार्ट को बनाया है। ये बॉय का चार्ट है और ये गर्ल का चार्ट है। यहाँ पे एज दिया हुआ है ईयर में, हाइट दिया हुआ है सेंटीमीटर में और वेट दिया हुआ है केजी में। तो अगर अगर बॉय का एज वन ईयर है तो उसका हाइट 76.1 सेंटीमीटर होना चाहिए और वेट होना चाहिए 10 किलो, 10.2 किलो। उसी तरह से जब बॉय का एज फाइव ईयर्स है तो उसका जो वे हाइट है वो 109.9 सेंटीमीटर होना चाहिए और वेट उसका होना चाहिए 18.7। तो ये बाय द ऑब्जर्वेशन, ये ऑब्जर्व करके ये बनाया गया है। ठीक उसी प्रकार गर्ल का भी यहाँ पे दिया हुआ है एज, हाइट, वेट। एक साल की जो लड़की है उसका हाइट 75 सेंटीमीटर होना चाहिए और वेट होना चाहिए 9.5 केजी। ठीक है, इसी तरह से आप आगे भी सब देख सकते हैं। हर एक एज में 12 ईयर्स अगर आपका हो रहा है तो हाइट आप, आपका 148 होना चाहिए और वेट आपका 38 होना चाहिए। ठीक है, तो आप लोग भी मुझे बताइए कमेंट करके कि आपका एज कितना है और आपका हाइट कितना है और आपका वेट कितना है। अगर हाइट और वेट नहीं पता है तो कम से कम आप अपना एज बताइए कमेंट करके कमेंट बॉक्स में। ठीक है, तो हमें समझ में आएगा कि class 5 में पढ़ने वाले बच्चों का एज क्या है। ठीक है, कंक्लूज़न क्या निकल रहा है यहाँ पे हम लोग देखते हैं। वेट इंक्रीजेज विथ हाइट, जैसे जैसे हाइट बढ़ता है वैसे वैसे वेट, वजन बढ़ता है। Rapid growth found in one to five year, एक से पाँच साल के बीच में रैपिड ग्रोथ होता है। एक से पाँच साल के बीच में रैपिड ग्रोथ हो रहा है। देखो हाइट, हाइट यहाँ पे देखा जाए 76 है, फिर 82 है, फिर 85 है, फिर 94 हो रहा है, फिर 102, 109, उसके बाद स्लो ग्रोथ होता है। ठीक है, तो यहीं पे बताया जा रहा है बी में कि रैपिड ग्रोथ कहाँ कब होता है, वन एक से पाँच साल के बीच में। Then rapid changes observed in ten to twelve years, और शरीर में बहुत सारे बदलाव होते हैं दस से बारह साल के बीच में। Girls height and weight increase more in ten to twelve years than boy. Girl का जो हाइट और वेट है वो दस से बारह साल में, दस से बारह साल में गर्ल का हाइट जो है वो बॉयज़ के तुलना में ज़्यादा बढ़ता है। ठीक है, बॉयज़ का 137 है हाइट और गर्ल का 138 है। 11 ईयर में 140 है, इसका 142 है, है ना। हाइट में भी वैसे, वेट में भी वैसे ही।
गर्ल का ज़्यादा है। तो गर्ल का गर्ल का सब कुछ बढ़ता है कब? हाइट और वेट कब बढ़ता है? टेन टू इलेवन ईयर्स में, टेन टू ट्वेल्व ईयर्स में, बॉय से ज़्यादा। Girls growth is lower in one to five years, और गर्ल का जो ग्रोथ होता है वो कम होता है एक से पाँच साल के अंदर में बॉयज़ के तुलना में। तो हम लोग यहाँ पे चार्ट में भी देख सकते हैं कि गर्ल का, बॉय का हाइट जो दिया हुआ है सेवेंटी सिक्स पॉइंट वन यहाँ पे, और गर्ल का हाइट क्या है एक साल में seventy five, then eighty two point four, then eighty point nine. तो यहाँ पे बॉय का ज़्यादा है, ठीक है, वन टू फाइव ईयर्स में। आई होप कि आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। कुछ भी प्रॉब्लम होगा तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, और आपका एज कितना हो रहा है और हाइट कितना है, वेट कितना है, वो भी कमेंट करके मुझे बताइए, ताकि हम लोग सब देखेंगे और हम लोग भी जान पाएंगे कि class 5 में पढ़ने वाले बच्चों का एज कितना है। Height is measured in inches and feet और सेंटीमीटर और एंड मीटर। हाइट को मेज़र किया जाता है इंचेस एंड फीट में या फिर सेंटीमीटर और मीटर में। It can be measured by scale और टेप। स्केल से मापा जा सकता है या टेप से मापा जा सकता है। आइदर डायरेक्टली, या तो डायरेक्टली मापा जा सकता है और by making graduated scale on the wall, दीवार पर भी निशान बना करके नापा जा सकता है। Weight is measured in kilogram through weight balance. Weight balance एक मशीन टाइप का होता है जिसमें वजन किया जाता है। वेट को किलोग्राम में मापा जाता है। किलोग्राम का मतलब KG, kilo. This measurement helps us to know about growth of body. यह मेजरमेंट हमें बताता है कि बॉडी का ग्रोथ हो रहा है। And if it is less than normal, और अगर नॉर्मल से कम है, जैसे कि वो जो ऊपर हम लोग पढ़े चार्ट में, तो उस चार्ट के अकॉर्डिंग अगर नहीं हो रहा है आपका ग्रोथ, तो आपको डॉक्टर से कांटेक्ट करना चाहिए। Doctor should be contacted. Doctor से आपको मिलना चाहिए, इस बारे में, इस विषय में बात करना चाहिए कि मेरा हाइट जो है या फिर वेट जो है उस हिसाब से नहीं बढ़ रहा है जो डब्ल्यू एच ओ का चार्ट दिया हुआ। मान लीजिए आपका ईयर, आपका बॉय अगर है आप, तो आपका नाइन ईयर हो रहा है, और अगर आपका one thirty two point two height centimetre में नहीं है और वेट twenty eight point one K G नहीं है, तो बोला जा रहा है कि आप डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए आपको, ठीक है, कि क्या कमी है हमारे बॉडी में, वो डॉक्टर आपको बताएंगे, ठीक है, कि क्यों हाइट और वेट प्रॉपर नहीं बढ़ रहा है डब्ल्यू एच ओ के according. In spite of being normal in height and weight, <clears throat> we are different in likes and dislikes. ठीक है, हाइट और वेट, हाइट और वेट अगर नॉर्मल भी होता है तो हम लोग लाइक्स एंड डिसलाइक्स में अलग हो जाते हैं एक दूसरे से। लोगों का पसंद अलग होता है, हमारा पसंद अलग है, आपका पसंद अलग है, आपका फ्रेंड का पसंद अलग है, उसका नापसंद ही अलग है। तो सबका लाइक और डिसलाइक जो है वो सेम नहीं होता है। Food, clothing, play E T C are liked by someone and disliked by other one. किसी किसी को फूड, क्लोथिंग, खाना खाना, कपड़े पहनना, खेलना, खेलना कूदना, नए कपड़े पहनना, ये किसी को ज़्यादा पसंद है और किसी को नहीं पसंद है। डिसलाइक भी होता है किसी को। The liking and disliking is determined by environment, tradition and mental state. तो ये जो लाइक करना, पसंद करना और नापसंद करना, ये हमारे इन्वायरमेंट, हमारे चारों तरफ के वातावरण से संबंधित होता है और हमारे ट्रेडिशन और मेंटल स्टेट, हमारा दिमागी स्थिति कैसा है उससे पे निर्भर करता है ये कि हमारा पसंद और नापसंद क्या है। The children of vegetarian family like usually vegetarian food. अगर कोई फैमिली वेजिटेरियन है, शुद्ध शाकाहारी फैमिली है, तो उनके बच्चे जो है, उनके चिल्ड्रन जो है, उनको भी ऑब्वियसली उनको वेजिटेरियन फूड अच्छा लगता होगा, उनको नॉनवेज अच्छा नहीं लगता होगा, उनको भी शाकाहारी फूड अच्छा लगता होगा। They dislike non veg vegetarian food due to the family background, क्योंकि वो लोग वो लोग नॉनवेज को पसंद नहीं करते हैं, लाइक नहीं करते हैं, क्योंकि उनका फैमिली बैकग्राउंड बचपन से वो लोग वही सीखे हैं, फैमिली बैकग्राउंड की वजह से वो लोग नॉनवेज को डिसलाइक करते हैं। South Indians like sour taste in each food eaten. South Indian जो होता है, साउथ इंडियन लोग जो होता है, चेन्नई के, तमिलनाडु उस साइड के जो लोग होते हैं, दक्षिण भारतीय लोग जो होते हैं, वो लोग खट्टा पसंद करते हैं खाना, हर एक चीज़ में उनके खाना में खट्टा ज़्यादा रहता है। लेकिन while Gujarati put sugar in each dishes, लेकिन गुजराती को अगर देखेंगे तो गुजराती पश्चिम साइड में है भारत का, गुजराती में गुजराती लोग क्या करते हैं कि हर एक खाना में, हर एक डिश में शुगर ऐड करते हैं, चीनी ऐड करते हैं, मतलब उनको मीठा पसंद है। और साउथ इंडियन को सॉर टेस्ट पसंद है, खट्टा। Punjabi like spicy food, Punjabi लोग थोड़ा मसालेदार खाना खाते हैं। While north Indi north east people like plain food. North east people जो है, जैसे मेघालय हो गया, नागालैंड हो गया, असम हो गया, उस साइड के लोग जो हैं वो लोग प्लेन सादा खाना खाना पसंद करते हैं। Here liking for someone is disliked by other one. यहाँ पे ये पता चलता है कि कोई कोई जिसका जो लाइक है, जिसका जो पसंद है, शायद वो चीज़ किसी और को ना पसंद होगा। ठीक है, अगर आपको अगर गुलाब जामुन खाने में अच्छा लगता है तो ये ज़रूरी नहीं है कि आपका फ्रेंड को भी वो अच्छा लगेगा, उसको कोई और स्वीट अच्छा लग सकता है, है ना, या फिर उसको कोई नमकीन अच्छा लग सकता है। तो यही बताया जा रहा है कि सबका लाइक और डिसलाइक जो है वो अलग-अलग होता है। Sweepers clean sewers having dirty smell. Sweepers जो होते हैं, जो क्लीनर होते हैं, क्लीन करने वाले लोग होते हैं, वो सीवर्स को, गंदे पानी को, ये सबको क्लीन करते हैं, जिसमें डर्टी स्मेल, गंदा स्मेल भी होता है। Passer by covers his nose and criticise, लेकिन वहाँ से जो लोग क्रॉस करते हैं वो लोग अपने नाक को बंद करते हैं और उसको क्रिटिसाइज़ करते हैं इस गंदे स्मेल को, लेकिन वहीं पे वो स्वीपर उसको क्लीन भी कर रहा है। We should not criticise the likes and dislikes of other. तो हम लोगों को क्रिटिसाइज़ नहीं करना चाहिए, हम लोगों को किसी को ऐसा बोलना नहीं चाहिए कि तुम्हारा ये पसंद है, ये अच्छा नहीं है, वो अच्छा नहीं है। जिसको जो पसंद है उसको रहने देना चाहिए, ठीक है। We should keep our mind in normal state, हम लोगों को नॉर्मल स्टेट में रहना चाहिए। We should enjoy music, play games and watch television during vacation, but it should be restricted during examination. हम लोगों को म्यूज़िक सुनना चाहिए, गेम्स खेलना चाहिए, टेलीवी-, टेलीविज़न देखना चाहिए वैकेशन के समय में, छुट्टियों में, और लेकिन ये एग्जामिनेशन के टाइम में ऐसा नहीं करना चाहिए। हाउ वी सेंस समथिंग, हम लोग सेंस कैसे करते हैं? सेंस, सेंस का मतलब हम लोग कैसे पता करते हैं कोई चीज़ को। Sense organ gives out information to the sensory nerve. हमारे बॉडी में सेंसरी नर्व्स होते हैं जिसको सेंस ऑर्गन इंफॉर्मेशन देता है कि ये कैसा है, टेस्ट कैसा है, ये छूने में कैसा है। The sensory nerves send messages to brain, और हमारे बॉडी का जो सेंसरी नर्व्स है वो ब्रेन को मैसेज भेजता है। The brain then processes the message, और ब्रेन क्या करता है, उस मैसेज को प्रोसेस करता है एंड सेंड्स कमांड, और वो कमांड देता है, वो आज्ञा देता है through motor nerves to the body parts, और हमारे बॉडी पार्ट को वो आज्ञा देता है एक्शन करने के लिए। The parts react with command available, और हमारा बॉडी का पार्ट जैसे हाथ पैर वैसा ही रिएक्ट करता है जैसा हमारा ब्रेन उसको रिएक्ट करने के लिए कहता है। It happens in a normal body. Normal body जो है उसके लिए ये बताया जा रहा है। जैसे नोज़, नोज़ से हम लोग कोई चीज़ का सुगंध को या दुर्गंध को पहचानते हैं। टंग, किसी को हम लोग टेस्ट पसंद, पसंद टे, टेस्ट जो है वो पता कर सकते हैं टंग से। आई से हम लोग कोई चीज़ को देख सकते हैं, साइट वगैरह, और पता कर सकते हैं, और हमारे ब्रेन को मैसेज जाएगा उससे। स्किन से हम टच कर सकते हैं, ईयर से हम सुन सकते हैं, ठीक है। तो ये सब क्या है? Sense organs of a human body. We have five sense organs, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। Nose, tongue, eye, skin, ear, ठीक है, ये फाइव सेंस ऑफ ऑर्गन्स है हमारे बॉडी का। Sometimes people whose certain sense organ does not work while some other sense organ becomes extra active, they are special people. कुछ लोगों का सेंस ऑर्गन काम नहीं करता है, लेकिन क्या होता है कि कोई कोई सेंस ऑर्गन बहुत ज़्यादा ही एक्स्ट्रा एक्टिव होता है, जो बहुत ज़्यादा ही काम करने लगता है, तो ये लोग स्पेशल पीपल में आते हैं। ब्लाइंड हो गया, डीफ हो गया, ब्लाइंड मतलब अंधा हो गया, डीफ मतलब गूंगा हो गया, डीफ मतलब बहरा हो गया, जिसको सुनने सुनने को नहीं मिलता। म्यूट मतलब गूँगा हो गया, मतलब चुप, जिसको डम भी बोला जाता है, जो बोल नहीं पाता है। आर स्पेशल पीपल, ये लोग स्पेशल पीपल है, अलग कैटेगरी के। We should care and pay attention to those special people. हम लोगों को इनको केयर करना चाहिए, इन स्पेशल पीपल को। Generally males in family are tall and females are short. Generally हम लोग देखें फैमिली में मेल्स जो होते हैं, लोग, मेल्स जो होते हैं, लड़का जो होता है वो लंबा होता है और फीमेल्स जो है वो छोटी होती है हाइट में। When the parents are tall possibly the child will be tall. जब पेरेंट्स, जब मदर फादर टॉल है तो पॉसिबली उसके बच्चे, उनके बच्चे जो है वो भी टॉल होते हैं। But it is not necessary, लेकिन ये ज़रूरी भी नहीं है कि माँ बाप अगर लंबे हैं तो बच्चे भी लंबे ही होंगे। It depends on genetic property inherited by parents and factors of dominance. और ये डिपेंड करता है जेनेटिक प्रॉपर्टी से, जो हमारे इन, जो हम इनहेरिट करते हैं अपने पूर्वजों से। ज़रूरी नहीं है कि आप अपने माता पिता का ही गुण को आप लेंगे, हो सकता है आप अपने माता पिता के भी माता पिता के गुण को आप में आ सकता है, आपके अंदर आपके दादा दादी का भी नेचर, गुण, हाइट, वेट, ये सब आ सकता है। Skin colour, sound and behaviour are also genetic properties. Skin colour, sound, behaviour, ये सब भी जेनेटिक प्रॉपर्टीज़ है जो हम अपने पूर्वजों से अपने अंदर प्राप्त करते हैं। Laughing, hair style, dressing, cooking etc we learn from observing people in family. ये सब हंसना, हेयर स्टाइल करना, ड्रेसिंग करना, ड्रेस पहनना, कुकिंग करना, खाना बनाना, ये सब हम अपने घर में ऑब्जर्व करके देखते हुए लोगों को सीखते हैं फैमिली में, रिलेटिव में, सोसाइटी में। This is called special intent of someone. इसको स्पेशल इंटेंट कहा जाता है क्योंकि हम ये सब लोगों को देख करके सीखते जाते हैं। The way one acts और reacts oneself is known as behaviour. Behaviour किसको बोलते हैं? जिसको बोला जाता है स्वभाव। तो लोग कैसे रिएक्ट कर रहे हैं, कैसे एक्ट कर रहे हैं, कुछ काम कर रहे हैं या कैसे वो जवाब देता है, तो उस चीज़ को ही बिहेवियर बोला जाता है। The person who acts और reacts with good thoughts and feelings with someone is called well behaved. जो लोग अच्छे से रिएक्ट करते हैं, अच्छे से जवाब देते हैं, अच्छे से लोगों से बात करते हैं, लोगों के फीलिंग्स को समझते हैं, लोगों के भावनाओं को समझते हैं, उन लोगों को कहा जाता है वेल बिहेव्ड पीपल। ठीक है। There are some features here for being a well behave people. तो वेल बिहेव पीपल जो अच्छे लोग होते हैं, जो दूसरों के विचारों को समझते हैं, उनको वेल बिहेव पीपल बोलते हैं और उनके कुछ फीचर्स यहाँ पे दिए हुए हैं।
तो ये कैसे होते हैं? Soft, speak soft to someone, ये लोग बहुत ही पोलाइटली, सॉफ्टली, प्यार से बात करते हैं लोगों से। नेवर लाफ लाउडली, ये लोग ज़ोर से हंसते नहीं हैं। When your elders are there, जब हमारे बड़े हमारे पास होते हैं तो ये लोग ज़ोर ज़ोर से हंसते नहीं हैं। Never criticise any occupation, special people and culture, ये लोग कभी भी कोई भी जॉब को, ऑक्यूपेशन को, काम को, या फिर कोई स्पेशल पीपल को, जैसे गूंगा बहरा ये लोग हैं, कल्चर को, ये लोग कभी भी बुरा नहीं बोलते हैं, क्रिटिसाइज नहीं करते हैं, निंदा नहीं करते हैं इनका। ओबे एल्डर्स, ये लोग हमेशा अपने एल्डर्स को, अपने से बड़ों को, एल्डर्स को ये लोग मानते हैं, ओबे करते हैं, उनका बात सुनते हैं। थिंक ब्रॉडली, ये लोग बहुत अच्छे से दूर तक सोचते हैं। तो ये सब किनका फीचर है? वेल बिहेव्ड पीपल का। अच्छे से जो बिहेव करने वाले पीपल हैं उनका ये सब फीचर है, उनके अंदर ये सब होता है। Helen Keller was a very brave woman, एक बहादुर वोमेन का नाम है Helen Keller. She became deaf and blind, वो अंधी हो गई और बहरी भी हो गई। ठीक है, डीफ मतलब बहरा होना और ब्लाइंड मतलब अंधा होना। At the age of 1.5 years, मात्र डेढ़ साल की उम्र में वो बहरी और अंधी हो गई। शी वॉज वेरी इंटेलिजेंट, वो बहुत तेज थी, इंटेलिजेंट थी, होशियार थी। But her illness became a curse, लेकिन उनका जो बीमारी था ये, ये श्राप बन गया। कर्स का मतलब क्या होता है? श्राप। In her life and she lost eyes and ears, और वो अपना आँख और कान को खो दी। But her father was very kind man, उसका फादर जो है वो बहुत दयालु इंसान थे। And appointed a teacher to teach her, और एक टीचर को उसके अपॉइंट किया गया कि हेलन केलर को पढ़ाने के लिए। She began her special education in reading and writing with the help of her teacher. वो स्पेशल एजुकेशन का शुरुआत करती है, लिखना पढ़ना सीखती है उस टीचर के मदद से। She learned Braille script, Braille script to read and special typewriter to write. जो लोग अंधे होते हैं उनके लिए एक स्क्रिप्ट होता है, ब्रेल स्क्रिप्ट, जिसमें डॉट डॉट करके ऐसा करके दिया हुआ रहता है, ठीक है, जिससे वो, जिसको वो टच करके, वो तो देख नहीं सकते, उसको टच करके वो लोग पढ़ सकते हैं कि ये वाला क्या है, एस है। वो लोग देख नहीं सकते हैं, लेकिन उस पर ऐसा डॉट डॉट करके एस बनाया हुआ रहेगा, ए बनाया हुआ रहेगा, उसको छू करके वो पता कर सकती है। उसको बोला जाता है ब्रेल स्क्रिप्ट, ठीक है, जिससे वो रीड कर सकती है। और स्पेशल टाइपराइटर होता है उनके लिए जिससे वो लिख सकती है। शी डिड बी ए, उन्होंने बी ए किया, बैचलर इन आर्ट्स जिसको बोलते हैं, in 1904 and became the first deaf and blind woman to achieve the degree. और वो पहली, पहली ऐसी वोमेन बन गई, औरत बन गई जो डीफ, जो बहरा और अंधा होने के बावजूद भी डिग्री प्राप्त की, वो बीए की, ठीक है।
ये है हेलन केलर। कुछ लाइंस यहाँ पे लिखा हुआ है, हम लोग देखेंगे। When one door of happiness closes another opens. क्या बोला, बहुत सुंदर लाइन है। जब कोई डोर, जब कोई एक दरवाज़ा बंद होता है खुशी का, जब कोई एक दरवाज़ा खुशी का बंद हो जाता है तो दूसरा खुल जाता है। But often we look so long at the close door, लेकिन प्रायः हम लोग उस क्लोज डोर को, बंद हुआ डोर को देखते हैं, that we do not see the one which has been opened for us. और हम लोग हमेशा क्या करते हैं कि वही बंद दरवाज़ा को ही देखते हुए रह जाते हैं और हम लोग ये नहीं देखते हैं कि एक दरवाज़ा और खुला हुआ है हमारे लिए। और हम लोग परेशान रहते हैं यार कि ये एक दरवाज़ा हमारे लिए बंद हो गया, हम गूंगे हो गए हैं, हम बहरे हो गए हैं, हम अंधे हो गए हैं। हम लोग बस उसी को देख करके शोक मनाते रहते हैं, उसी को ध्यान में रखते हैं, लेकिन हम लोग ये नहीं देखते हैं कि हमारे पास एक और रास्ता भी खुल गया है। तो बहुत सुंदर लाइन है हेलन केलर के द्वारा। आप लोग भी इसको पढ़िए ये चैप्टर को, और कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट करके मुझे बताइए, ठीक है। और वीडियो अच्छा लगा होगा तो एक लाइक ज़रूर कीजिए, और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए। मैं इसका क्वेश्चन आंसर्स भी यहाँ पे अटैच करता हूँ इसी वीडियो में। तो Chapter 1.2 का ये Question answer है। फर्स्ट क्वेश्चन है, व्हाट इज़ ग्रोथ? ग्रोथ क्या है? ग्रोथ तो हम, हम लोग जैसा पढ़े, ग्रोथ हमारा जो बॉडी का जो बढ़त होता है, बॉडी का जो डेवलपमेंट होता है, वही तो ग्रोथ होता है। Growth is a natural process in which body parts grows and develops from childhood to adulthood. जैसे बचपन से लेकर के 22 इयर्स तक हमारा बॉडी पार्ट्स ग्रो होता है और डेवलप होता है, यही है ग्रोथ। सेकंड क्वेश्चन है, why does a baby cry? A baby cries to communicate his needs when he feels uneasy, wet and hungry. जब बेबी कब क्राई करता है? बेबी तभी क्राई करता है जब उसको ज़रूरत पड़ता है, अनईजी फील होता है, उसको भीगा हुआ फील होता है, हंग्री फील होता है, तब वो <clears throat> रोता है कम्युनिकेट करने के लिए, क्योंकि उसको बोलना नहीं आता है, इसलिए वो रोकर ही कम्युनिकेट करता है और मदर उसको अंडरस्टैंड भी करती है। थर्ड क्वेश्चन है, what should we do when height and weight is not normal? We should contact a doctor and follow his suggestions and when height and weight is not normal. हम लोगों को डॉक्टर से मिलना चाहिए तब जब हाइट और वेट नॉर्मल ना हो। What determines the likes and dislikes of a person? The likes and dislikes of a person is determined by environment, tradition and mental state.
How do we sense something, हम लोग कैसे कोई चीज़ को सेंस करते हैं? The sensory nerve send messages to the brain which it gets from the sense organ. The brain processes the messages and sends commands through motor nerves to the body parts to react. उसको रिएक्ट करने के लिए, फिर बॉडी पार्ट्स को रिएक्ट करने के लिए उसको कमांड मिल जाता है। इसमें होता क्या है, जैसे हम लोग अपने हाथ से, स्किन से कोई चीज़ को टच करते हैं, जैसे ही हम लोग टच किए तो सेंसरी नर्व्स को, न सेंस ऑर्गन, हमारा स्किन जो है वो सेंस ऑर्गन है, सेंस ऑर्गन क्या किया, सेंसरी नर्व्स को मैसेज दे दिया, ठीक है, और मैसेज, मैसेज दे दिया तो वो मैसेज को सेंसरी नर्व क्या करता है, ब्रेन तक पहुंचा देता है, और ब्रेन क्या करता है, उसको प्रोसेस करता है और कमांड देता है हमारे हाथों को या फिर हमारे पैरों के स्किन को, बॉडी पार्ट को, ताकि वो रिएक्ट कर सके। जैसे हम लोग कोई जलता हुआ कोयला में अगर हाथ लगा रहे हैं तो वो हाथ लगा रहे हैं, लेकिन हम लोग हाथ हटा लेते हैं। हम लोगों को कैसे पता चला कि हम लोगों को हाथ हटा लेना है जलता हुआ कोयला से? क्योंकि जैसे ही हम लोग उसको टच करने जा रहे हैं, हमारा स्किन जो है वो ब्रेन को मैसेज देता है और ब्रेन जो है उसको मैसेज को प्रोसेस करता है और हमारे हाथ को, फिंगर को इंस्ट्रक्शन देता है कि वहाँ से हाथ हटा लो, नहीं तो जल जाएगा, चोट लग जाएगा, इंजरी हो जाएगा। तो इस तरह से हम लोग कोई चीज़ को सेंस करते हैं, ठीक है। तो आई होप कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए ताकि आने वाला वीडियोस भी आपको मिल पाए। जो भी कुछ आपका डाउट होगा आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए और अपना एज ज़रूर कमेंट कीजिएगा और एज, हाइट, वेट अगर पता है तो वो भी कमेंट कीजिएगा, ठीक है। Thank you and have a nice day.